राजस्थान प्रदेश से मानसून को विदा होने में अब महज कुछ ही घंटों का समय बचा है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 48 घंटों में प्रदेश से मानसून पूरी तरह से विदा होने की पूरी संभावना है, लेकिन मानसून की विदाई से पहले कुछ जिलों में हल्की से मध्यम बारिश होने की भी संभावना मौसम विभाग ने जताई है। लेकिन मानसून की विदाई से पहले एक बार फिर से प्रदेश में गर्मी ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। बीते 24 घंटों में दिन और रात के तापमान में करीब एक से तीन डिग्री तक की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 48 घंटों के भीतर मानसून पूरी तरह से राजस्थान से विदा होने हो सकता है। बीते एक सप्ताह पहले मानसून ने पश्चिमी राजस्थान से विदाई लेनी शुरू की थी। हालाँकि मानसून की विदाई से पहले आज भी कुछ जिलों में हल्की बूंदाबांदी की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। तो वहीं अगले कुछ दिनों तक प्रदेश में मौसम पूरी तरह से शुष्क बना रहने की संभावना भी जताई जा रही है। उधर मध्य प्रदेश से रवानगी की ओर बढ़ रहा है मानसून। मालवा निमाड़ को पूरा भिगोता हुआ जाएगा मानसून। दरअसल पिछले 24 घंटे में धार की हल्की बारिश हुई है और मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो दिन धार, विदिशा, झाबुआ, अलीराजपुर और बालाघाटा में भी हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। तीन अक्टूबर के बाद एक बार फिर से मौसम करवट ले सकता है। 20 जिलों में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से सटे इलाकों में कहीं कहीं हल्की से तेज बारिश हो सकती है। मौसम विभाग की माने तो इंदौर, भोपाल और ग्वालियर में बारिश होने की उम्मीद फ़िलहाल नहीं के बराबर है। उधर बुंदेलखंड और बघेलखंड और महाकौशल के इलाकों से में भी ज़्यादा असर दिखाई दे सकता है। उमरिया, अनूपपुर और शहडोल, डिंडोरी, कटनी, छिंदवाड़ा, जबलपुर, नरसिंहपुर, सिवनी, इन सब में कहीं हल्की हल्की से तेज बारिश होने की संभावना जताई गई है। और वहीं चंडीगढ़ से भी मानसून विदा होता दिखाई दिया है। मौसम विभाग ने इसकी पुष्टि कर दी है कि इस बार मानसून सामान्य से चार दिन की देरी से गया है। इस वजह से बारिश भी सामान्य से छह फ़ीसदी अधिक हुई है। विभाग ने कहा है कि अब चंडीगढ़ में धीरे धीरे ठंड बढ़ सकती है। उधर हरियाणा के 80 प्रतिशत हिस्सों से मानसून की विदाई हो चुकी है। मानसून सीज़न में प्रदेश में सामान्य से 8 प्रतिशत अधिक वर्षा दर्ज की गई है। छह जिलों में सामान्य से कम और 16 जिलों में सामान्य से ज़्यादा बारिश दर्ज की गई है। Bureau report, market times TV.